आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कोरोना वैक्सीन की प्रगति की समीक्षा के लिए कल अहमदाबाद सहित तीन शहरों का दौरा करेंगे। प्रदेश में कोविड नाइन्टीन संक्रमितों की संख्या दो लाख के पार, अब तक एक लाख तिरासी हजार से ज्यादा स्वस्थ हुए। गरीब तबके की गर्भवती महिलाओं को चार हजार रुपये और बच्चे के जन्म के बाद बारह हजार रुपये देगी राज्य सरकार। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने नवीकरणीय ऊर्जा में निवेश के लिए मध्यप्रदेश को सबसे बेहतर बताया और ठंडी हवाओं से बढ़ी ठिठुरन, पचमढ़ी और नौगांव में पारा गिरकर नौ डिग्री पर पहुंचा। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कोरोना वैक्सीन की प्रगति की समीक्षा के लिए कल तीन शहरों का दौरा करेंगे। श्री मोदी अहमदाबाद में दवा कंपनियों जायडस बायोटेक पार्क और भारत बायोटेक तथा पुणे में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ INDIA का दौरा करेंगे। प्रधानमंत्री कार्यालय ने कहा है कि ऐसे समय में जब देश में कोविड संक्रमण से निपटने के प्रयास निर्णायक चरण में पहुंच रहे हैं, प्रधानमंत्री का यह दौरा और इस अवसर पर वैज्ञानिकों के साथ उनकी चर्चा काफी महत्वपूर्ण है। प्रदेश में पहली कोरोना वैक्सीन के तीसरे फेज का ट्रायल आज शुरू हो गया है। भोपाल के पटेल नगर में रहने वाले एक टीचर को पहली वैक्सीन लगाई गई। पहले दिन सौ लोगों को वैक्सीन देने का लक्ष्य था। हर वॉलंटियर की हर हफ्ते स्वास्थ्य पर नजर रखी जाएगी। राज्य को कुल एक हजार डोज मिले हैं। पहले डोज के बाद अट्ठाईस दिन बाद दूसरा डोज दिया जाएगा। प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या दो लाख से ज्यादा हो गई है। हालांकि इनमें से अब तक एक लाख तिरासी हजार से ज्यादा लोग स्वस्थ हो चुके हैं। छिंदवाड़ा से हमारे संवाददाता ने बताया है कि जिले में सोलह नए संक्रमित मिले हैं। वहीं सात मरीजों के स्वस्थ होने पर आज उन्हें अस्पताल से छुट्टी दी गई। देवास में कोविड नाइन्टीन की रिकवरी दर नब्बे प्रतिशत से ज्यादा हो गई है। आज जिले में पच्चीस नए मरीज मिले हैं। उधर खंडवा में पंद्रह लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। शहडोल में दो नए मामले सामने आए हैं। यहां मास्क नहीं लगाने वालों के खिलाफ चालानी कार्रवाई की जा रही है। जबलपुर में सत्तावन मरीजों के स्वस्थ होने पर उन्हें अस्पताल से छुट्टी दी गई। पिछले चौबीस घंटों के दौरान पिचासी नए मरीज भी मिले हैं। होशंगाबाद में आठ नए मरीज मिले हैं, वहीं दस लोग संक्रमित हुए हैं। सतना में उन्नीस नए मरीज मिले हैं, वहीं चौदह लोग स्वस्थ हुए हैं। जाने माने निर्देशक और रंगकर्मी पंकज दुबे ने प्रधानमंत्री के कोविड नाइन्टीन के खिलाफ जन आंदोलन का समर्थन करते हुए लोगों से दो गज की दूरी का पालन करने, समय समय पर हाथ धोने और मास्क लगाने की अपील की है।
इससे संबंधित कई बातें हैं जो हमें पूरे देश को, दुनिया को इसका हमें फॉलो करना चाहिए, हमें इसका पालन करना चाहिए। मास्क सबसे बड़ा बचाव है। अपने पास संभव हो सके हमेशा रखें आप सैनिटाइजर, अपना हाथ उससे वॉश करें। जब भी आप बाहर से घर जाएं साबुन से हाथ अवश्य धोएं। आप जो सामान लेके जाते हैं कोशिश करें कि उसका इस्तेमाल एक दिन के बाद करें। इसके अलावा जहां कहीं भीड़ हो, मार्केट जाएं, दुकान जाएं, ऑफिस जाएं, कम से कम दो गज की दूरी बहुत जरूरी है, उसको आप बना के रखें।
राज्य विधानसभा का आगामी सत्र 28 से 30 दिसंबर तक आहूत किया गया है। इस संबंध में विधानसभा सचिवालय द्वारा आज अधिसूचना जारी की गई। इस तीन दिवसीय सत्र में सदन की कुल तीन बैठकें होंगी, जिसमें महत्वपूर्ण शासकीय विधि विषयक और वित्तीय कार्य संपादित किए जाएँगे। साथ ही विधानसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव भी इस दौरान संपन्न कराया जाएगा। उल्लेखनीय है कि ये मध्यप्रदेश की पंद्रहवीं विधानसभा का आठवां सत्र होगा। दिल्ली में दो दिवसीय किसान आंदोलन के कारण आगरा मुंबई राष्ट्रीय राजमार्ग पर वाहनों को रोक दिया गया है। इस कारण कई स्थानों पर जाम लग गया है। मुरैना ग्वालियर तथा मुरैना धौलपुर राजस्थान की सीमा पर भारी भार वाहन रोक दिए गए हैं। राजस्थान उत्तर प्रदेश में जगह मिलने पर इन वाहनों को रुक रुक कर निकालने के प्रयास किए जा रहे हैं। वहीं आवागमन बंद होने से ट्रांसपोर्टर्स परेशान हैं। इस बीच राज्य के कृषि मंत्री कमल पटेल ने कांग्रेस सहित दूसरे दलों पर किसानों को भड़काने का आरोप लगाया है। श्री पटेल ने कहा कि विरोध करने वालों को पहले कानून को पढ़ना चाहिए।
लेकिन कांग्रेस और कुछ विरोधी पार्टियाँ किसानों को भ्रमित कर रही हैं, गुमराह कर रही है कि ये कानून किसान विरोधी है, जबकि इन्होंने ये कानून पढ़ा ही नहीं है। अगर जो भी ये कानून पढ़ेगा तो शत प्रतिशत सहमत होगा कि ये किसानों के हित में है, क्योंकि अभी तक जो भी सुविधाएँ किसानों को दी गई है, जो कानून है, वो सुविधाएँ जारी रहेंगी। इस कानून के तहत मंडियाँ भी रहेंगी, समर्थन मूल्य पर खरीदी भी होगी। उसके अतिरिक्त किसान के खेत से, खलियान से और घर से भी किसान अपनी फसल बेच सकता ताकि उसका ट्रांसपोर्टिंग खर्चा बचे।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। राज्य सरकार प्रदेश में गरीब तबके की गर्भवती महिलाओं को चार हजार रुपए और बच्चे के जन्म के बाद बारह हजार रुपए देगी। बड़वानी जिले के राजपुर विकासखंड के ग्राम उची में आयोजित जनजातीय गौरव सम्मान समारोह को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इसकी घोषणा की। उन्होंने कहा कि इन सोलह हजार रुपए से महिलाओं और बच्चों को सही पोषण मिलेगा। श्री चौहान ने जबलपुर में रघुनाथ और शंकर शाह का भव्य स्मारक बनाए जाने का भी ऐलान किया। उन्होंने कहा कि चार अप्रैल को टंट्या मामा के जन्मदिन पर विशाल मेला उनकी जन्मभूमि पर लगेगा और उनका जन्मदिन पूरे मध्यप्रदेश में मनाया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि नवकरणीय ऊर्जा क्षेत्र में निवेश को प्रोत्साहित किया जाएगा। प्रदेश के कुल विद्युत उत्पादन में नवकरणीय ऊर्जा की हिस्सेदारी बीस प्रतिशत है। इसे लगातार बढ़ाया जाएगा। श्री चौहान आज वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से तीसरे वैश्विक नवकरणीय ऊर्जा निवेश सम्मेलन के सत्र को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने इस क्षेत्र में निवेशकों को प्रदेश आने का आमंत्रण देते हुए कहा कि मध्यप्रदेश इस क्षेत्र में आदर्श प्रदेश है। उन्होंने कहा कि प्रदेश के मुरैना, सागर, दमोह और रतलाम जिलों में पांच हजार मेगावाट क्षमता के सोलर पार्क के लिए भूमि चिन्हित कर ली गई है। प्रधानमंत्री श्री मोदी ने कल इस तीन दिवसीय सम्मेलन को संबोधित किया था। सम्मेलन में आज मध्यप्रदेश के अलावा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री और लद्दाख के उपराज्यपाल राधाकृष्ण माथुर ने भी हिस्सा लिया। धार्मिक भावनाएँ भड़काने के मामले में भोपाल के कांग्रेस विधायक आरिफ मसूद को जबलपुर उच्च न्यायालय से राहत मिल गई है। आज हाईकोर्ट ने उन्हें पचास हजार रुपये के मुचलके पर अग्रिम जमानत दे दी। गौरतलब है कि राजधानी भोपाल के इकबाल मैदान में किए गए प्रदर्शन के मामले में विधायक के खिलाफ पहले धारा एक सौ चवालीस के उल्लंघन का केस दर्ज किया गया था, लेकिन बाद में धार्मिक भावनाएँ भड़काने की धाराओं में मसूद समेत सात लोगों पर एफआईआर की गई थी। अब तक इस मामले में विधायक को छोड़ सभी छह आरोपी गिरफ्तार हो चुके हैं। अब बात मौसम की। निवार तूफान के कमजोर हो जाने के बाद सर्द हवाओं ने जोर पकड़ लिया है। इसके चलते राजधानी भोपाल समेत पूरे प्रदेश में लोगों को सर्दी का एहसास होने लगा है। हालाँकि तापमान में ज्यादा गिरावट दर्ज नहीं हुई है, लेकिन 30 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चली ठंडी हवाओं के कारण कल शाम से आज सुबह तक ठंड महसूस हुई। प्रदेश में पचमढ़ी और नौगांव सबसे ठंडे रहे। यहाँ रात का न्यूनतम तापमान 9 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया, जबकि भोपाल में रात के पारे में एक डिग्री की गिरावट दर्ज की गई। यहाँ न्यूनतम तापमान बारह दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस तक आ गया। मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटों में तापमान में कुछ और गिरावट हो सकती है। विभाग का कहना है कि अब बंगाल की खाड़ी में एक कम दबाव का क्षेत्र बन रहा है, इससे मौसम में फिर बदलाव आएगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। पन्ना टाइगर रिजर्व की रेस्क्यू टीम को प्रदेश स्तर पर सबसे बेहतर प्रदर्शन के लिए पुरस्कार मिला है। शहडोल जिले में मलेरिया के मरीजों में कमी आई है। छत्तीस चिन्हित गाँवों की निगरानी से सकारात्मक परिणाम मिले हैं। राजगढ़ स्थित जनपद शिक्षा केंद्र में आज दिव्यांग विद्यार्थियों ने दौड़, चित्रकला, रंगोली सहित विभिन्न प्रतियोगिताओं में अपनी प्रतिभाओं का प्रदर्शन किया। अशोकनगर जिले में अब तक आठ सौ सत्तानवे कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। इनमें से सात सौ उनासी मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। नीमच में गुरुनानक देव जी का पांच सौ इक्यावनवां प्रकाश पर्व कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन के अनुसार मनाया जाएगा। मास्क नहीं पहनने पर छिंदवाड़ा में तिरासी लोगों पर जुर्माना लगाया गया। गुना में मास्क नहीं पहनने पर उनतालीस लोगों को अस्थायी जेल में रखा गया और खंडवा जिले में शस्त्र लाइसेंस नवीनीकरण के आवेदन लोक सेवा केंद्रों पर दिए जाएँगे। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कोरोना वैक्सीन की प्रगति की समीक्षा के लिए कल अहमदाबाद सहित तीन शहरों का दौरा करेंगे। प्रदेश में कोविड नाइन्टीन संक्रमितों की संख्या दो लाख के पार, अब तक एक लाख तिरासी हजार से ज्यादा स्वस्थ हुए। गरीब तबके की गर्भवती महिलाओं को चार हजार रुपए और बच्चे के जन्म के बाद बारह हजार रुपए देगी राज्य सरकार। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने नवीकरणीय ऊर्जा में निवेश के लिए मध्यप्रदेश को सबसे बेहतर बताया और ठंडी हवाओं से बढ़ी ठिठुरन, पचमढ़ी और नौगांव में पारा गिरकर नौ डिग्री पर पहुँचा। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।